हरिश्चंद की हालत को देखकर के कालिया भंगी सम्शान घाट के उपर हरिश्चंद की डूटी लगा देते हैं समय खिलाए खेल मनुसर होता है नर्से बड़ा बलवान समय नहीं होता समय होता है आज वो समय आ गया इकलोते लाल को नाग ने डस लिया राणी तारावती जो पंडित रामलाल के घर काम करती थी रोतास कवर की लहास को केले के पत्ते में लिपेट करके सम्शान घाट के अंदर लेकर के आ जाती है और गोसे खटे करके रोतास कवर की चिता को आग लगाती है धुआ उठता देख करके हरिश्चंद आ जाता है आग करके उस चिता को बखेर देता है के पहले मेरे मालिक का कर मुझे चाहिए उसके बाद आप मुर्दे को आग लगा सकती हो महर्वानों कर देने के लिए तारावती के पास कुछ नहीं होता चीर और कंठी को दे देती है हरिश्चंद मन ही मन पश्चाता आप करता हुआ काली अभंगी के पास पहुचता है और जब चाह करके कहता है कि मालिक ये चीर में एक दुखिया का दे करके आया हूँ तो कैसे दोनों के आपस में सवाल और जवाब होते है क्या कुछ को भी करतना भाई हरिश्चंद मे ये क्या तेरे हात में है चेहरे की आभी खतम है आखिराज संशान घाट में क्या हुआ है मालिक एक बहगर दुखिया अच्छा उसके पूत को नाग ने डश लिया उसके पास कर देने के लिए कुछ नहीं था आपका वसूल है कि सवारुप्यार कफण मुझे चाहिए और मेरा भी फल्ट बनता है कि आपका मैं नौकर हूँ इसलिए उस दुखिया से कंठी और चीर लेकर मैं आपके पास माज़ा हूँ लेकिन मुझे कासी पूरी में इतना करीब कोई नजर नहीं आ रहा जिसके पास मर घटका कर देने के लिए पैसा ना हूँ मालिक यह तो मुझे पता है कि यह कासी रहीसों की कासी है पैसा वाला की कासी है लेकिन इसमें एक दुख्या थी उसका मैं तुम्हें नाम नहीं बता सकता मालिक अच्छा हाँ विचारी दुख्यारी उसके पास कुछ नहीं ता कर देने के लिए कंठी और चीर दिया है किसका चीर ले आया हरिया और किसका चीर ले आया हरिया बता मने अन्या आई और के पूझेगा काल ले विचारी नहीं बता आई किसका चीर ले आया हरिया बता मने अन्या आई के पूझेगा काल ले विचारी नहीं बता आई किसका चीर ले आया तामने ज्ञाई अरे किसका मर गया लॉल बोता जो कर तक ना दे पाया एक या भागने तुखिया जिसका पूत नागने खाया एक चिन भागने ये घर का मत उतना तोटे आया ए मत बुझे अरे मत बुझे उस दुखिया का मने बेटा गोद खिलाया एक चिसका चिकरे दुखाया रे तोने आती बात बताई अरक के हैद्य में दिखक के हैद्य में छोटी नर्जे जबलोट के कश्ट कमाई ओ किसका चिर ले आया हरिया बता मने अन्याई य्थ आप सक्टूपार समया चिर ले नर्जे एक बताई मालिक, मेरी आखों के आशु देखके आप इस तरह की बात कर रहे हो हरिया, अब से पहले मैंने इस हालात में कभी तुझे नहीं देखा आज जो आवाज तेरे अंदर से निकल रही है, उस आवाज में भी कमपन है चेहरा बिल्कल बुरी तरीके से बुझा हुआ है मालिक, आज वह सूरत छिपके आज जिसके उजाले में मैं बैठता था जिसके लिए मैं जीता था, कई अपड़ी बात मालिक इंजरिया गाम में आशू आरा और फी कपड के जहरा अरे सूरत छिप गया, सूरत छिप गया, काले रहे मेरे कुल का हुआ या देहरा एक जिनर बागन की लास देगे, जो दुखी हुआ तेरा जिनर बागन की लास देगे, हुआ दुखी चहरा तेरा हुआ दुखी मन तेरा मेरी तारा का, मेरी तारा का, जाया रोहित नेरे भागपूत था मेरा मन के बेरा, मन के बेरा था हरिया रहे के बेरा था हरिया रे देगा गिर्ण अंहाई सब कुछ जाणू सब जाणू था काले रे रोवे धिंग हाट पे म्याई किसका चीर ले आया हरिया वता मने अंहाई अपनी ब्याहित हरिया क्यों चीर ले अपे दरे दी अरो दर्म छोड़के दर्म छोड़के ब्याहित कैसे कर लेता हम दरे दी ये बारी गलतिकरी इतने हया सरमतार के धरे दी तेरा हुकम बजाया मने इस मैं के बेजा कर दी तन बरती जोली पाप जहरिया बरती जोली पाप जहरिया उदुकिया पीर सताई मैं बेबस होगा मैं बेबस होगा काल रह मरगट की रीत मिभाई किसका जीर ने आया है या मता मने अन्या आई मैं बात अच्छे महराद या तन बज्जर का दिल करेके ये समस्यानों का समस्यानों का ने में निबहाया संकट में डिल डिल के हो समस्यानों का ने में निबहाया संकट में डिल डिल के ए मरे पुत की लहाद देखके रोया ना आह भरेके अरे सत के कारण सत के कारण स्रश्टी ते पेंडा छूटेगा मरे के उस पन में सरक न्या होगा रे पन में सरक न्या होगा दीवार दर्म की डहाई ओ सरस्वति मा रिसी पाल की परिये आज सहाई किसका जीर ले आया हरिया मता मने अन्याई ते पुझेगा अटार रहता जाती नहीं बडाई किसका जीर ले आया हरिया